Hello everyone, welcome to PES. This is Varun Mahajan. तो हम अपना डेली करंट अफेयर जो है वो देख लेते हैं। तो मार्च का हमारा करंट अफेयर चल रहा है, तो देख लेते हैं आज के हमारे कौन-कौन से आर्टिकल्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट है। तो वही चीज़ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। और बाकी इसकी पीडीएफ वगैरह आपको जो है हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। तो टेलीग्राम में जाके आप इसको सर्च कर सकते हो पवन एजुकेशन स्टूडियो नाम से, और वहाँ पे आपको जो है पीडीएफ वगैरह हमारे लेक्चर्स की जो है वो सब वहाँ पे मिल जाएंगी। और नहीं तो आपको अगर ऐसे लिंक चाहिए तो लिंक आपको हमारे यूट्यूब चैनल के अबाउट सेक्शन में जाके आपको वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप अवेल कर सकते हो। और बाकी वहाँ पे हमारा फेसबुक ग्रुप भी है, उसको भी ज्वाइन करना चाहो तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल हम अपना आज का देख लेते हैं, उदयगिरी खंदेरी केव्स के बारे में। तो उदयगिरी खंदेरी केव्स की अगर हम बात करें तो हम ये बोलेंगे, यहाँ पे ये बोला गया आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि एएसआई जो है उन्होंने ये बोला कि हमारी ये जो खंदेरी केव्स है और उदयगिरी केव्स है तो इनको प्रोटेक्ट करने की जो है बड़ी ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे जो हमें इरोजन के केसेस जो है वो देखने को मिले। इरोजन मतलब कि तोड़ फाड़ वगैरह जो यहाँ पे हो रही है। एक होती है आपकी, देखो एक होती है आपकी इरोजन, एक होती है जो आपकी वेदरिंग। अब इनमें क्या डिफरेंस होता है, ये आपका ज्योग्राफी में आता है, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताओगे, सिंपल वर्ड में बताओ इरोजन और वेदरिंग में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। चलो मैं आपको वेदरिंग बता देता हूँ, इरोजन मुझे आप लोग बताओगे। देखो वेदरिंग क्या होती है, अब सपोज करो कोई भी चीज़ टूटती है, मैं एग्जाम्पल से आपको बताता हूँ। ये देखो सपोज करो ये एक माउंटेन है, ठीक है, माउंटेन है। अब ये माउंटेन है, ये रॉक वगैरह यहाँ पे है माउंटेन का, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे यहाँ पे क्या है जी, आ, कोई विंड आ रही है, कोई विंड आ रही है, विंड ने इसको क्या क्या हिट किया, विंड ने इसको क्या क्या हिट किया, और यहाँ से हमारा इसको क्रैक वगैरह जो है वो डेवलप होता है। अब क्रैक वगैरह क्रैक वगैरह कुछ डेवलप हुआ, यहाँ से कुछ मिट्टी वगैरह जो भी होगी, जो भी यहाँ पे अटैच होगी वो टूटेगी, टूट के कहाँ गिरेगी, ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगी और ग्रेविटेशनल फोर्स से हम बोलेंगे वो नीचे गिर जाएगी, यहाँ पे गिर जाएगी। अब यहाँ पे गिर गई ना, अब इसका मोशन नहीं होगा, यहीं पे पड़ी रहेगी। तो अब हम ये बोलेंगे ये क्या होता है जी, वेदरिंग। अब इरोजन क्या होता है ये मुझे आप बताओ। चलो इरोजन भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे वेदरिंग हो गई, ये चीज़ नीचे गिरी ना, अब इसमें मोशन होगा, अब इसमें मोशन होगा, ये देखो साफ करते हैं थोड़ा सा कि यहाँ पे गिर गई मिट्टी, अब इसमें मोशन होगा। अब ये मोशन से जो है ये मूव करेगी, फ्लो करेगी। वो कैसे हो सकता है, यहाँ से कोई रिवर निकल रही हो, रिवर उसी पार्टिकल को साथ अपना लेकर जाएगी और साथ उसको मोशन करवाएगी। तो आप देख सकते हो कि ये जो पार्टिकल्स हमारा जो है ये पहाड़ से गिर के जो है यहाँ पे गिरा हुआ था, नीचे गिरा हुआ था। अब रिवर वगैरह कोई आई, ठीक है, या फिर कोई विंड वगैरह आई, उसने क्या किया, इसको यहाँ से उठाया और यहाँ से कैरी कर दी है, आगे तक लेकर चलेगी, यहाँ तक लेकर आई। तो इसको हम क्या बोलते हैं जी, इरोजन बोलते हैं। तो यही चीज़ है। वेदरिंग क्या होता है, वेदरिंग में जो है कोई चीज़ टूट के नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स से नीचे गिर जाती है, उसमें मोशन वगैरह नहीं होता। और इरोजन में क्या होगा, चीज़ टूटी है, अब टूट के जो है उसमें मोशन वगैरह भी हमें देखने को मिलेगा, तो वही होता है जी इरोजन। तो ये होता है जी डिफरेंस इरोजन और वेदरिंग में।
ठीक है, तो ये था जी हमारा बेसिक डिफरेंस वेदरिंग और इरोजन के बीच में। तो यहाँ पे वही चीज़ बोला गया कि archaeological archaeological survey of India जो है उसने ये वार्निंग दी है कि हमें अपनी कंदेरी वेव्स और हमारी उदयगिरी के केव्स इनको जो है प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे जो है इरोजन का प्रोसेस जो है वो हमें देखने को मिल रहा है और बड़ी तेज़ी से इरोजन का प्रोसेस जो है वो देखने को हमें मिल रहा है लास्ट टेन ईयर्स से। तो इसलिए हमें कुछ स्टेप्स वगैरह जो है वो लेने होंगे इसकी प्रोटेक्शन के लिए। अब हम बात करते हैं अब केव्स के बारे में अगर जाने तो इस केव को हम बोलेंगे कि फर्स्ट सेकंड सेंचुरी बीसी में जो है बनाया गया था और बनाया किसने था, किंग किंग खारवेल हमारे ऑफ, यही आप याद रख सकते हो, king Kharavela of Meghavahana dynasty. तो मेघा वाहना डायनेस्टी जो है उनके किंग खारवेल जो है उनके द्वारा जो हम बोलेंगे कि ये केव्स को जो है फर्स्ट सेकंड सेंचुरी में जो है वो बनाया गया था। और ये केव्स कहाँ पे है, भुवनेश्वर उड़ीसा में है। फिर हम बात करते हैं कि हमारी एंशिएंट कट केव्स हैं that were first discovered by British officer जिनका नाम क्या है, एंड्रयू स्टर्लिंग। तो इनके द्वारा इस केव्स को जो है वो डिस्कवर किया गया था एंशिएंट टाइम पीरियड के दौरान। तो वो आप बोल सकते हो नाइनटीन सेंचुरी एडी में ये डिस्कवर की गई थी ब्रिटिश ऑफिसर के द्वारा, जिन, जिनका नाम क्या था कि एंड्रयू स्टर्लिंग। तो ये हल्का सा ये याद रखो। फिर हम बात करते हैं कि अगर आप हाथी गुम्पा इंस्क्रिप्शन को देखो तो हाथी गुम्पा इंस्क्रिप्शन जो है वहाँ पे भी इसके बारे में जो है वो मेंशन किया हुआ है। तो वहाँ पे क्या मेंशन किया इसके वहाँ पे लिखा हुआ है कुमार पर्वत लिखा हुआ है वहाँ इंस्क्रिप्शन में। तो ये उदयगिरी और खंदेरी केव्स जो है वहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ, वहाँ पे लिखा हुआ है कुमार पर्वत लिखा हुआ है हाथी गुम्पा इंस्क्रिप्शन में। फिर हम बात करते हैं कि ये केव्स को जनरली बनाया गया था जैन मॉन्क्स के लिए, ताकि वहाँ पे जैन मॉन्क्स रह सके, मेडिटेशन कर सके। तो हम बोलेंगे कि 18 केव्स जो हैं वो लोकेटेड है हमारी उदयगिरी हिल्स में और 15 केव्स हमारी लोकेटेड हैं यही खंदेरी हिल्स में। तो आप ये देख सकते हो कि हमारी ये हिल्स के ही नाम पे नाम रख दिया गया खंदेरी केव्स और उदयगिरी केव्स। तो आप ये बोल सकते हो कि जनरली क्या है, हिल है, उदयगिरी हिल है, उसी हिल के अंदर हमारी केव्स हैं, जिन केव्स का नाम क्या रखा उदयगिरी केव्स। और वो केव्स कितनी है, 18 केव्स हैं। और वैसे ही हमारी खंदेरी हिल्स हैं और खंदेरी हिल्स में ही हमारी कई सारी केव्स हैं और उन केव्स का नाम रख दिया गया है खंदेरी केव्स। और वो केव्स कितनी है, 15 केव्स हैं, ठीक है। तो ये आप हल्का सा इसके बारे में जो है वो आइडिया जो है वो रख सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल देख लेते हैं इंडिया बांग्लादेश पाइपलाइन के बारे में। तो ये इंडिया बांग्लादेश फ्रेंडशिप पाइपलाइन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये बोला गया कि हमारे तरफ से इंडियन के हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी और बांग्लादेश की तरफ से काउंटर पार्ट, ठीक है, तो हम बोलेंगे इनके बीच में शेख हसीना जी। तो हम ये बोलेंगे कि यहाँ पे आ, हम बोलेंगे कि एक पाइपलाइन जो है वो बनाने की जो है वो बात की गई थी 2018 से ही। तो आप ये देख सकते हो कि इसके लिए इनॉग्रेशन की गई है, वर्चुअली इनॉग्रेट किया गया है कि इंडिया और बांग्लादेश की फ्रेंडशिप पाइपलाइन जो है वो बिछाई जाएगी। तो ये पाइपलाइन जो है अगर हम बात करें, ऐसी पाइपलाइन हमारी क्रॉस बॉर्डर हमारी इंडिया नेपाल के साथ भी जो हमने ये बनाई थी। तो जो बताती है एक सिंबल बताती है हमारी फ्रेंडशिप का। तो हम बोलेंगे कि वो पाइपलाइन का नाम क्या था, मोतीहारी अमलेख अमलेखगंज पेट्रोल पाइपलाइन। तो मोतीहारी अमलेखगंज पेट्रोल पाइपलाइन जो है वो हमारी इंडिया नेपाल के बीच में जो है वो हमें देखने को मिली थी। ये एक हमें सिंबल बताता है हमारी फ्रेंडशिप का। तो वैसे ये तो थी हमारी इंडिया नेपाल के बीच में, और इंडिया बांग्लादेश के बीच में भी फ्रेंडशिप पाइपलाइन जो है एक बिछाई जा रही है। तो आप ये देख सकते हो कि ये हमारी फ्रेंडशिप का एक सिंबल है। तो ये जो पाइपलाइन है उसका नाम क्या है, हम बोलेंगे नुमलीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड टू दिनाजपुर। ठीक है, दिनाजपुर जो है हमारा, ये हमारा बांग्लादेश में पड़ता है और यही नुमलीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड हमारा असम में पड़ता है। तो आप ये पिक्चर से देख सकते हो कि ये देखो, ये पाइपलाइन ये है, ये आ गया हमारा नुमलीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड और ये आ गया दिनाजपुर आ गया हमारा बांग्लादेश में। यहाँ से जो है हाई स्पीड डीजल जो है वो भेजा जाएगा पाइपलाइन के थ्रू। और ये देखो कितने हमारे लोकेशन से गुजरती हुई पाइपलाइन जा रही, वहाँ वहाँ से डीजल जो है ये क्रॉस करता हुआ जाएगा। अब यहाँ से अगर हम बात करें नुमलीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड, यहाँ से हाई स्पीड डीजल जो है आएगा, ये सिलीगुड़ी से करता करता वेस्ट बंगाल, ये हमारा आ गया, यही पंचगढ़ यहाँ तक आएगा। फिर उसका देखा नील नील फार्मरी, ठीक है, तो ये भी नाम याद रखो कुछ। फिर हम बात करते हैं कि फिर फाइनली जो है दिनाजपुर जो है बांग्लादेश में, यहाँ पे जनरली जो है हम बोलेंगे कि यहाँ पे जो है वो हाई स्पीड डीजल जो है उसकी जो है वो आ, मतलब कि इसको ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। तो अब यहाँ बोल सकते हो कि ये जो प्रोजेक्ट है इसमें इंडिया भी खर्चा करेगी और बांग्लादेश की तरफ से भी खर्चा किया जाएगा। तो यहाँ पे यही है कि इंडिया तो अपना खर्चा करेगी करेगी, लेकिन बांग्लादेश का खर्चा जो है वो इंडिया खुद से ही, भारत हमारा खुद से ही उनका खर्चा जो है वो प्रोवाइड करेगा। यहाँ पे हमारी इंडियन गवर्नमेंट एक किस्म की फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है 285 करोड़ की बांग्लादेश को देगी और वही 285 करोड़ रुपया बांग्लादेश जो है वो इन्वेस्ट करेगा ये हमारी पूरी पाइपलाइन बनाने में। तो आप ये देख सकते हो कि इंडियन गवर्नमेंट अपनी तरफ से खर्चा कर रहा है और बांग्लादेश का खर्चा भी इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा है, फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जा रही है दो सौ पचासी करोड़ की बांग्लादेश को। तो हम ये बोलेंगे कि हमारी पहली क्रॉस बॉर्डर पाइपलाइन बनाई जा रही है हमारी इंडिया बांग्लादेश के बीच में। लेकिन अगर हम बाकी नेबरिंग कंट्री के साथ बात करें तो इससे पहले इंडिया और नेपाल के बीच में भी हमारी क्रॉस बॉर्डर जो है पाइपलाइन जो है वो बना दी गई है, बट बांग्लादेश के साथ हम पहली पाइपलाइन इस टाइप की जो है वो बना रहे हैं। फिर हम बात करते हैं कि यही देखा ये प्रोजेक्ट कितने का है, ये एस्टिमेट लगाया गया कि 377 करोड़ का पूरा ये प्रोजेक्ट है, उसमें से दो सौ पचासी करोड़ आप देख लिया हमने फाइनेंशियल असिस्टेंस बांग्लादेश को दिया जा रहा है जो कि बांग्लादेश की तरफ से लगाया जाएगा, बाकी रिमेनिंग जो है वो इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से लगाया जाएगा। तो यहाँ पे दोनों गवर्नमेंट जो है वो पे कर रही है, इंडियन गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से कर रही है, बट बांग्लादेश का मैंने बता दिया आपको Indian government as a financial दो सौ पचासी करोड़ रुपए जो बांग्लादेश को देगी और बांग्लादेश वही पैसा जो है वो लगाएगा यहाँ पे पाइपलाइन में। फिर हम बात करते हैं कि इसका फाउंडेशन स्टोन की अगर हम बात करें, ये आज का नहीं, इसकी पास्ट हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। ये फाउंडेशन स्टोन जो है इसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो let down की गई थी, रखी गई थी कब, इसका पत्थर और पत्थर रखा गया था कब, हम बोलेंगे सितंबर 2018 में रखा गया था। बोथ ऑफ देम हमारे इंडिया इंडिया की तरफ से हमारे नरेंद्र मोदी जी और उनके काउंटर पार्ट बांग्लादेश के, ठीक है। तो अभी देख 2018 से जो है इसका जो है फाउंडेशन स्टोन जो है वो रखा गया था, जिसमें यही बोला जाएगा कि हमने हाई स्पीड डीजल जो है उसको ट्रांसपोर्ट करना है, वही असम की जो निमलूगढ़ हमारी रिफाइनरी लिमिटेड है, वहाँ से हम दिनाजपुर जो है वहाँ तक हमने पूरा जो है हमने ट्रांस मतलब कि ट्रांस ट्रांसपोर्ट करना है। तो कितना ट्रांसपोर्ट किया जाएगा जी? डीजल हम बोलेंगे one million metric ton per annum का जो है वो ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। फिर हम बात करते हैं जो पाइपलाइन कितनी लेंथ की पाइपलाइन है। ये पाइपलाइन है जी पूरा इंटायर लेंथ ऑफ पाइपलाइन की अगर हम बात करें तो यही देखा one three one point five kilometre long ये पाइपलाइन होगी। तो हम बोलेंगे मेजर पार्ट इस पाइपलाइन का जो है हमारा आ, हम बोलेंगे बांग्लादेश में ये सिर्फ हमारा माइनर पार्ट ही कुछ ही पार्ट हमारा इंडिया से पास करता जाएगा, लेकिन मेजर पार्ट हमारा बांग्लादेश में ही आएगा। तो सिलीगुड़ी आपको पता है वेस्ट बंगाल में है, उसके बाद देखा हमने कि यही देखा, फिर उसके बाद देखा परबीतपुर हो गया, फिर फाइनली दिनाजपुर डिस्ट्रिक्ट जो है बांग्लादेश की, वहाँ तक ये जो है फाइनली डीजल को पहुँचा दिया जाएगा। फिर हम बात करते हैं कि पाँच किलोमीटर का ही एरिया सिर्फ इंडिया को कवर करेगा ये पाइपलाइन का, और रिमेनिंग 126 किलोमीटर अप्रॉक्सीमेट जो है वो बांग्लादेश को कवर करेगा। तो मेजर पार्ट पाइपलाइन का जो है हमारा किसको कवर करता हुआ जा रहा है, बांग्लादेश को कवर करता हुआ जा रहा है। तो हम ये बोलेंगे कि इसको इम्प्लीमेंट की बात करें तो इंडिया की साइड से इसको इम्प्लीमेंट कौन करेगी, असम बेस्ड हमारी जो नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड ये इसको इम्प्लीमेंट करेगी, और बांग्लादेश की तरफ से हम बोलेंगे बांग्लादेश पेट्रो, पेट्रोल कॉर्पोरेशन उसके द्वारा जो है इसको इम्प्लीमेंट जो है वो किया जाएगा। तो आप ये हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल देख लेते हैं हम अपना सेल बिफोर you dig के बारे में, यानी कि C B U D app के बारे में बात कर लेते हैं। Sell before you dig app के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम बात करें, ये एक ऐप जो है वो एक लॉन्च किया गया हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो अगर हम बात करें तो ये ऐप है क्या, जनरली हमें देखने को मिलता है कि सपोज करो ये कोई रोड है, यहाँ पे कोई रोड है, यहाँ पे क्या करते हैं हम खोदना शुरू कर देते हैं इस पर्टिकुलर लोकेशन में। जब हम खोदते हैं खोदते हैं खोदते खोदते क्या होता है कि नीचे कोई ऑप्टिकल फाइबर जो है वो बिछी हुई है, कोई नीचे टेलीफोन की लाइन जो है वो बिछी हुई है, कोई यहाँ पे वाटर की जो पाइपलाइन कुछ बिछी हुई है। तो अब यहाँ पे क्या है कि मतलब कि बिजली की कोई तार वगैरह जो है वो बिछी हुई है। तो जब हम यहाँ पे खोदते हैं, खोदने से क्या होगा, यहाँ पे जो है वो उस पर कट लग सकता है, ठीक है, कट लग सकता है इन सब में। तो कट लगने से ये ब्रेक हो सकती है, ब्रेक होने से वही देखा कि हमारी जनरल पब्लिक है उनको फैसिलिटीज़ वगैरह जो सर्विसेज हैं उनमें जो है वो उनको प्रॉब्लम आएगी, सर्विसेज उनको नहीं दी जाएगी, और साथ में गवर्नमेंट का लॉस भी अच्छा खासा होगा। और ऐसा बोला जा रहा है कि इस टाइप के खोदने से क्या होता है, हमारी ऑप्टिकल फाइबर्स डैमेज हो रही हैं, तो ये वाटर पाइपलाइंस डैमेज हो रही हैं, बिजली की तारें डैमेज हो रही हैं, टेलीफोन की तारें डैमेज हो रही हैं, तो हमारा कितना मतलब कि लॉस हो रहा है पूरी गवर्नमेंट का, तीन हज़ार करोड़ रुपया जो है साल का गवर्नमेंट का जो है वो लॉस में जा रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा जी, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो है इसके प्रति एक्शन लेना पड़ेगा। तो उसके लिए यही देखा एक ऐप बनाया गया, इस ऐप का काम क्या होगा, इस ऐप का काम क्या होगा वो देख लेते हैं। तो वही चीज़ें सारी लिखी हुई है यहाँ पे। देखो इस ऐप का काम ये होगा कि यहाँ पे सपोज करो हम इस लोकेशन में कोई डिगिंग कर रहे हैं, खोद रहे हैं, तो ये होगा कि यहाँ पे अगर ऑप्टिकल फाइबर जो है बिछी हुई है तो यहाँ पे जो भी खोदेगा वो जाके जो है वो उसको ऑप्टिकल फाइबर अगर दिख जाती है तो वो क्या करेगा, वो बता देगा उसी ऑप्टिकल फाइबर को बिछाने वाला जो भी ओनर होगा तो उसको बता दिया जाएगा कि यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर है, वो उस टाइप से जो है वो स्टेप्स वगैरह पहले ही उसको ले लेंगे ताकि जो है उन पर डैमेज वगैरह जो है वो ना हो पाए। उसी ऐप के थ्रू जो है इन्फॉर्मेशन जो है वो पहुँचाई जाएगी उस तक। तो अब ये कैसे पहुंचाएगी कैसे नहीं पहुंचाई जाएगी वो आपको जानना के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, वो आपके एग्जाम में कभी नहीं पूछा जाएगा। बस अब यही रखो, इस ऐप से जो है एक किस्म के हम डैमेज को जो है वो प्रोटेक्ट कर रहे हैं ताकि इस टाइप के डैमेजेस जो है वो फ्यूचर में जो है वो हमारे नहीं आए। तो अब यहाँ पे वही चीज़ ऐप तभी जाके जो है वो ये न्यूज़ में आ गया हो। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ वही लिखा हो जो मैंने आपको समझा दिया है। देखो ऑप्टिकल फाइबर केबल जो है यहाँ पे डिगिंग करनी थी, अब यहाँ पे डिगिंग जो है नहीं की जाए क्योंकि यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर बिछी हुई है, तो यहाँ पे मना कर दिया जाएगा कि यहाँ पे मत करो, यहाँ पे कर दो आप डिगिंग, यहाँ पे डिगिंग की जाएगी। तो यहाँ पे अगर ऑप्टिकल फाइबर है इसके लिए इंटीमेट कर दिया जाएगा उसी ओनर को जिसने ऑप्टिकल फाइबर जो है बिछाया है, वो है टेलीकॉम सर्विसेज जो मतलब कि डिस्टर्ब नहीं हो, टेलीफोन की तार भी वगैरह बिछाई है, वाटर पाइपलाइन बिछाई है, ऑप्टिकल केबल बिछाई है, तो उनको बता दी इलेक्ट्रिसिटी की कोई केबल कोई तार वगैरह जो है बिछाई है, तो वो सारा कुछ मतलब कि वो बता दिया जाएगा उसको ताकि एक्शन वगैरह जो है पहले ही ले लिया जाए, जिससे कि हमारा तीन हज़ार करोड़ रुपये जो हर साल का लॉस होता है उसमें हम बचा सकें उसको। इसको लॉन्च किस डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के ने किया हुआ, डिपार्टमेंट किसके अंडर काम करता है, मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंडर काम करता है। इससे क्या होगा कि हमारे बिजनेस लॉसेस को मिनिमाइज़ किया जाएगा और हमारे जो लोगों को जो डिस्कम्फर्ट आता है, ठीक है, उनको सर्विसेज का जो मतलब कि सर्विसेज नहीं मिल पाती उस पर भी मिनिमाइज़ कर सकते हैं, हम सर्विसेज उनको प्रॉपर जो है प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। तो अब ये हल्का सा इसके बारे में जो है वो आइडिया जो है वो रख सकते हो। नेक्स्ट देख लो साइक्लोन फ्रेडी की बात करते हैं। साइक्लोन फ्रेडी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या बोला गया है जी, यहाँ पे क्या बोला गया है जी, यहाँ पे ये बोला गया है साइक्लोन फ्रेडी जो है हमारा आ, ये one of the strongest cyclone है जो कि रिकॉर्ड किया गया है। तो हम बोलेंगे सदर्न हेमिस्फीयर, सदर्न हेमिस्फीयर का कौन सा आ गया आपका, ये पता है जी हमारी पूरी अर्थ है, ये है जी हमारा इक्वेटर है, ये हमारा नदर्न हेमिस्फीयर है, ये हमारा सदर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है। तो अब यहाँ पे वही बोला गया कि हमारा जो सदर्न हेमिस्फीयर है यहाँ पे ये साइक्लोन की जो है वो हमें ओरिजिनेट ओरिजिनेट होता हुआ दिखा, बिगन होता हुआ दिखा। तो हम ये बोलेंगे कि one of the strongest cyclone है जो कि रिकॉर्ड किया गया है सदर्न हेमिस्फीयर में, इसने हिट किया है जी साउथ अफ्रीका को, हमारा अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, यहाँ पे हमारा साउथ अफ्रीका, इसको इसने जाके जो है वो हिट किया है। तो सेकंड टाइम इसने हिट किया है और साइक्लोन का नाम जो है वो क्या रख दिया गया है, साइक्लोन फ्रेडी रखा हुआ है। तो अब हम बात करते हैं कि one of the strongest cyclone है जो कि रिकॉर्ड किया गया हमारा सदर्न हेमिस्फीयर में। ये लॉन्गेस्ट साइक्लोन है, लास्टिंग वन साइक्लोन है, यानी कि ये बड़ी देर तक जो है वो रहा। ऐसा बोला गया है कि ये कितनी देर तक रहा है, ये पंद्रह दिनों तक रहा है। तो आप ये देख सकते हो ये जो साइक्लोन जो है हम बोलेंगे जिसने ये साउथ अफ्रीका को जो है वो हिट किया है, ये पंद्रह दिन तक रहा है, तभी हम बोलेंगे कि बड़ी देर लॉन्गेस्ट साइक्लोन है, लास्टिंग साइक्लोन रहा है, मतलब कि ज़्यादा देर तक ये साइक्लोन हमें देखने को मिला है। तो हम बोलेंगे कि साइक्लोन ने ट्रैवल कितना डिस्टेंस किया, सेवेंटी टू हंड्रेड किलोमीटर डिस्टेंस को ट्रैवल किया है। वो कहाँ से मेजर किया है, इंडियन ओशन का, ये देखा साउथ ईस्ट इंडियन ओशन से लेकर मेडागास्कर तक पंद्रह दिन इसको लगे पूरे साइक्लोन को ट्रैवल करने में। और पहली बार अगर हम बात करें कि साइक्लोन जो जो है इससे पहले कौन सा साइक्लोन जो था हम बोलेंगे कि सबसे पावरफुल था वो 2000 से पहले आया था, लेकिन 2000 के बाद हम बोलेंगे कि पहला ऐसा साइक्लोन बन जाता है जिसने हिट किया है इस टाइप का, जो कि लॉन्गेस्ट साइक्लोन, जैसे पंद्रह दिन तक, देखो कितना लॉन्ग टाइम तक ये साइक्लोन जो है वो रहा है, लॉन्ग डिस्टेंस भी साथ में कवर किया है और लॉन्गेस्ट टाइम तक जो है वो आ, मतलब कि आप बोल सकते हो कि ये मतलब कि इसने हिट किया है, लॉन्गेस्ट टाइम लॉन्गेस्ट टाइम तक जो है सर्वाइव किया है। तो हम ये बोलेंगे कि इससे पहले अगर 2000 साल से पहले हम ह्यूरिकेन था जो कि 1994 में आया था, जो कि 31 डेज तक जो है वो रहा था। तो ये 31 डेज का लॉन्गेस्ट लिव्ड ट्रॉपिकल साइक्लोन था हमारा। लेकिन नाइन दो हज़ार के बाद हम बात करें कोई ऐसा cyclone longest lived tropical cyclone नहीं आया, ये पहला बन जाता है फ्रेडी साइक्लोन। तो अब ये हल्का सा इसके बारे में जो है वो आइडिया जो है वो रख सकते हो। तो यहाँ से हमारा कंप्लीट होता है हमारा आज का जो डेली करंट अफेयर का सेशन है। आई थिंक आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप लोगों ने क्या करना वो आप लोगों को पता है। आप लोगों ने क्या करना, आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है और साथ ही आपको छोटू सा बटन दिखने को मिल रहा है वहाँ पे सब्सक्राइब का, उसको सब्सक्राइब कर दो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो और आगे फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, ठीक है। तो हमें आप लोगों की क्या चाहिए, सपोर्ट चाहिए, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ हमें शेयर करो हमारी वीडियोज़ को, सपोर्ट करो हमें, और साथ में सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो। Thank you.